तो दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के फेज फोर में टाइम ट्रैवलिंग विलन कौन है तो आपका आंसर होगा कैंग द कॉन्करर. लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे उसके अलावा भी एक और विलन है जो कि Thor 4 love and thunder में हम लोग को दिखाई देने वाला है, जिसका नाम है gor the god butcher. वो भी कैंग द कॉन्करर की तरह कुछ टाइम ट्रेवल कर सकता है, लेकिन उसका मोटिव कैंग की तरह टाइमलाइन पर रूल नहीं करना है, बल्कि गॉड्स को ख़त्म करना है। तो आप ये सुन के क्या कहेंगे? आज हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ पे gor the god butcher का पहला लुक सामने आया है, जो कि हम लोग को देखना है, उसको समझना है कि आगे जाके हम लोग को फाइनली कैसे दिखाई देंगे और उसकी स्टोरी कैसे होने वाली है। और यहाँ पे दोस्तों what if के पहले तीन एपिसोड का भी मेजर डिटेल सामने आई है, आज सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आप कौन सी मूवी के लिए ज़्यादा एक्साइटेड है, Spiderman 3 no वे होम कि Thor love and thunder. साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नए अपडेट से। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप लोग फोटो देखिए, ये है क्रिश्चियन बेल जो कि रोल प्ले कर रहे हैं gor the god butcher का। अब यहाँ पे पहले क्लियर हो गया है कि यहाँ पे सीजीआई का थोड़ा कम यूज़ होगा ताकि इनका हम लोग को एक्चुअल फेस दिखाई दे। लेकिन वही दूसरी तरफ अगर आप लोग कॉमिक बुक को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे इसका जो फेस है वो ह्यूमन जैसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्रिश्चियन बेल खुद चाहते हैं कि उनका क्लियर लुक ऑडियंस को दिखाई दे। अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ फेस में कुछ चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि अभी सीजीआई कंप्लीट नहीं हुई है, लेकिन हाँ इसका जो लुक है वो एग्जैक्टली कॉमिक एक्यूरेट हो सकता है, आप लोग देख सकते हैं। लेकिन अभी तक हम लोग इनके हाथ में कोई वेपन नहीं देख रहे हैं और यहाँ पे गौर का एक ही वेपन है जो कि है ऑल ब्लैक नकरा सॉर्ड। लेकिन दोस्तों ये सॉर्ड किसी नॉर्मल सॉर्ड की तरह नहीं है जो हाथ में लेकर चलता हो, बल्कि ये सॉर्ड एक सिम्बियोटिक तरीके से काम करती है, यानी गौर के विल के अकॉर्डिंग ये सॉर्ड बाहर आ जाती है और इसलिए गौर से ये सॉर्ड कोई नहीं हासिल कर सकता, की वजह से ये और पावरफुल हो जाता है। लेकिन यहाँ पे अब चलिए हम लोग समझते हैं कि कैसे टाइम ट्रैवलिंग विलन हो सकता है। आप लोग को पता है गौर का तो मोटिव है अलग गॉड्स को ख़त्म करना। एक समय ऐसा आया था जब वो टाइम गॉड को ख़त्म करने पहुंचा था, लेकिन जैसे उनको ख़त्म किया गौर को एक ऐसी चीज़ मिल गई जिसके बारे में वो पहले कभी नहीं सोचा था। यहाँ पे जो टाइम गॉड थे उनका खून यूज़ करके टाइम ट्रेवल किया जा सकता था, यानी दोस्तों खून की एक ड्रॉप से किसी भी टाइमलाइन में जा सकता था। ये देख के गौर काफ़ी ज़्यादा हैरान हुआ और उसने एक साथ तीन टाइम गॉड्स को खत्म किया था। अब यहाँ पे दोस्तों क्या ये लोग एक्चुअली में वही तीन टाइम कीपर्स हैं कैंग द कॉन्करर को हटा के? क्या ये एक्चुअल में कोई कनेक्शन बैठ रहा है? यानी दोस्तों gor the god butcher अपनी जर्नी में जिस टाइम गॉड को ख़त्म कर रहा था वो वही टाइम कीपर्स थे जो कि रियल टाइमलाइन को कंट्रोल कर रहे थे। अगर ऐसा हो गया तो Thor 4 love and thunder Loki के सीजन 2 से भी कनेक्ट हो सकती है। फिर अब आप लोग सोच रहे होंगे गौर उनके खून से कहाँ टाइम ट्रेवल करेगा, तो यहाँ पे गौर ये डिसाइड करता है कि पास्ट में जाके उन गॉड्स को पहले ख़त्म कर देगा जिससे वो और पावरफुल ना हो सके, यानी उनकी यंग एज में। जैसे कि अगर हम लोग करंट टाइमलाइन की बात करें तो अगर gor the god butcher Zeus का सामना करता है तो जियस काफ़ी पावरफुल हो जाता है अपने एज के हिसाब से। और यहाँ पे ओडिन के केस में भी कुछ ऐसा ही है, यानी दोस्तों एसगार्डियन जो है उनकी पावर्स उनकी एज के हिसाब से और बढ़ जाती है। अब यहाँ पे अगर गॉड द गॉड बुचर ऐसी टाइमलाइन में चला जाए जहाँ पे ओडिन काफ़ी यंग हो और उसी समय उनका सामना करके उसे ख़त्म कर देता है, तब ओडिन गॉड को डिफीट नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, सिनेमैटिक यूनिवर्स में टाइमलाइन कुछ अलग तरीके से काम कर रही है। आप लोग ने एवेंजर्स एंड गेम में सुना होगा प्रोफेसर हल्क ने हॉकाई को समझाते हुए क्या कहा था। यहाँ पे टाइम ट्रेवल वैसा नहीं जैसा हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग पास्ट में चले जाए थैनोस को ख़त्म कर दे तो आगे जाके थैनोस कभी इन्फिनिटी स्टोन कलेक्ट करेगा ही नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है कि marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में गॉड द गॉड बुचर के टाइम ट्रेवल को कैसे दिखाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक बात नोटिस करने वाली ये है कि कॉमिक बुक में जब गॉड टाइम ट्रेवल कर रहा था तो यहाँ पे थॉर को भी वैसा करना पड़ा था, जिसकी वजह से हम लोग को पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर थॉर दिखाई दिए थे। वो तीनों एक जगह आ गए थे और गॉड द गॉड बुचर का सामना किए थे। लेकिन सिनेमैटिक यूनिवर्स में ऐसा होगा कि नहीं, क्योंकि अभी एक और मिस्ट्री है जो कि सॉल्व होना बाकी है, वो है म्योलनिर का वापस आना। ये कैसे आ रहा है? हालांकि हमने एवेंजर्स एंड गेम में देखा था कि यहाँ पे थॉर गया था और पास से म्योलनिर ले आया था, लेकिन कैप्टन अमेरिका वापस उस म्योलनिर को वहाँ पे रख दिए थे। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, अगर Gorr the god butcher time travel कर रहा है तो अगर काफी यंग वर्जन के थॉर को खत्म कर देता है और प्रेजेंट थॉर किसी तरह टाइम ट्रेवल करके इसका सॉल्यूशन खोजना चाहता है, तो हो सकता है जिस थॉर की डेथ हो गई हो पास्ट टाइमलाइन में उसी का म्योलनिर उठा कर ले आए और जेन फॉस्टर को दे दे, जिसकी वजह से जेन फॉस्टर वर्दी हो जाए। ये काफ़ी वियर्ड थ्योरी है लेकिन काम कर सकती है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि गॉड द गॉड बुचर के टाइम ट्रेवल करने का तरीका अलग है और थॉर का अलग होगा, क्योंकि थॉर जाएगा सीधे प्रोफेसर हल्क के पास और अभी भी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में वो टाइम मशीन एग्जिस्ट करती है जिसकी वजह से captain Steve Rogers infinity stone और थॉर के हैमर को टाइम ट्रेवल करके अपनी जगह रखने गए थे। यहाँ पे थॉर प्रोफेसर हल्क से बात करके टाइम ट्रेवल कर सकता है ताकि वो पास्ट में जाके हैमर ला सके और गॉड द गॉड बुचर की ओरिजिन स्टोरी समझ सके। लेकिन अब आप लोग सोचेंगे अगर हैमर आ जाएगा तो टाइमलाइन में डिस्टर्बेंस क्रिएट हो सकती है। तो दोस्तों जब से मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट आया है तब से कुछ भी हो सकता है। आप लोग को याद है एवेंजर्स एंड गेम में क्या हुआ था? हॉकाई कुछ समय के लिए टाइम ट्रेवल करने गया था और पास्ट में जाके एक ग्लव्स को उठा लाया था, लेकिन यहाँ पे एवेंजर्स उस ग्लव्स को वापस रखने नहीं गए थे, यानी वो ग्लव्स पास्ट से प्रेजेंट में आ गया है, उसकी टाइमलाइन चेंज भी हो गई है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ खास इंपैक्ट नहीं पड़ा। वही केस थॉर के साथ भी हो सकता है दोस्तों। हो सकता है थॉर कोई ऐसी पास्ट टाइमलाइन में जाए जहाँ पे कोई यंगर वर्जन के थॉर की, जो कि उसको ऑल्टरनेट वेरिएंट हो, उसकी डेथ हो चुकी हो और उसका म्योलनिर ऐसे खाली रखा हुआ हो, तब यहाँ पे जो हम लोग का करंट टाइमलाइन का थॉर है उस म्योलनिर का यूज़ कर सकता है अपनी प्रेजेंट टाइमलाइन में। इसकी वजह से दोस्तों करंट टाइमलाइन में म्योलनिर आने के बाद भी उसे वापस पास्ट में रखने को कोई मतलब नहीं बनता और वो म्योलनिर हमेशा के लिए जेन फॉस्टर के पास आ जाएगा। और इसी टाइम ट्रेवल के बीच थॉर ये भी रिवील करेगा कि ऑल्टरनेट टाइमलाइन में लोकी यानी कि उसका दूसरा वेरिएंट वो अभी भी जिंदा है। इसकी वजह से दोस्तों थॉर लोकी से एक बार फिर से मिल सकेगा। लेकिन दोस्तों आप लोग को पता होगा टॉम हिडलस्टन ने क्लियर कर दिया है कि उनका रोल नहीं है Thor love and thunder movie में। ठीक है, मैं मानता हूँ इस बात को, लेकिन क्या पता पोस्ट क्रेडिट सीन में कुछ ऐसा कनेक्शन बैठा है जिसकी वजह से थॉर हमको जब सीजन टू में दिखाई दे उसकी हेल्प करता हुआ नजर आए, ताकि वो कैंग द कॉन्करर को डिफीट कर सके। वैसे उसे डिफीट करना इतना आसान नहीं हो गया, क्योंकि उसी की वजह से तो आगे जाके हम लोग को एवेंजर 5 देखने को मिलेगी। और यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि avengers 5 का मेन विलन कैंग नहीं बल्कि गैलेक्टस होगा। तो दोस्तों ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि अभी तो कैंग ही सबसे पावरफुल दिखाई दे रहा है, ऊपर से वो एक नहीं उसके कई वेरिएंट हम लोग को दिखाई देंगे और यही बात उसे और खतरनाक बनाती है। इसी के साथ दोस्तों बात करते हैं हम लोग अपने अगले अपडेट की, जो कि रिलेटेड है what if के टीवी सीरीज से। पहला एपिसोड आप सब तो जान गए होंगे कि क्या हो अगर Peggy Carter super soldier serum ले ले। और यहाँ पे दोस्तों दूसरा एपिसोड सामने आ रहा है टचाला का, जो कि स्टार लॉर्ड बन गया है। और अगर हम लोग बात करें तीसरे एपिसोड की, तो आप सबका हो सकता है ये फेवरेट एपिसोड होने वाला है, क्योंकि इस एपिसोड का टाइटल है लोकी ऑन अर्थ। अब यहाँ पे लोकी की टीवी सीरीज देखने के बाद सब उसके फैन हो गए हैं। यहाँ पे what if का एपिसोड थ्री जो कि लोकी पे ही बेस है, उसे देख के ऑडियंस और खुश हो जाएगी। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एक फाइनल अपडेट की, तो बात चल रही है वेयरवुल्फ बाय नाइट की टीवी सीरीज की। अब दोस्तों ये कैरेक्टर आपके लिए काफ़ी नया होगा, लेकिन इसका एक बार अपीयरेंस हुआ था स्पाइडरमैन की एनिमेटेड सीरीज में। अब यहाँ पे ये आ रहा है पहले मून नाइट की टीवी सीरीज में, बाद में जब ऑडियंस उसके बारे में समझ लेगी हम लोग को उसकी सोलो टीवी सीरीज भी दिखाई देगी, जो कि काफी अच्छी बात है। और दोस्तों ये आगे जाके कुछ कैरेक्टर्स के साथ टीम अप होगा, जैसे कि ब्लेड और घोस्ट राइडर। यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि एक कैरेक्टर और है जो कि हम लोग को ब्लेड की टीवी सीरीज में मेनली दिखाई देगा, जो कि है ड्रैकुला। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी Thor love and thunder movie से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।